हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है विकास खरे और एक बार फिर से मैं आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल Mathematical journey पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, इसके पहले हमने जो क्वेश्चन कंप्लीट किए थे वो 4.2 तक कंप्लीट किए थे और किसी कारणवश वीडियो हमने अभी तक नहीं बनाई एग्जाम के लिए। आईएमपी क्वेश्चन की सीरीज़ बनी थी हमारी, जिसमें लगभग लगभग बहुत सारे क्वेश्चन हमारे आईएमपी क्वेश्चन में से आए। केमिस्ट्री और मैथ्स के लिए दोनों पार्टी के लिए अलग अलग वीडियो बनाई थी मैंने। अब यहाँ से फिर से हम कंटिन्यू कर रहे हैं CLASS 12TH के लिए, टेंथ के लिए और फिजिक्स CLASS 12TH के लिए। तो यहाँ पर हम जो हमने छोड़ा था उससे ही हम कंटिन्यू आगे करेंगे। 4.2 क्वेश्चन नंबर 10 हमने कंप्लीट कर लिया था। 4.2 क्वेश्चन नंबर 11 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट मैंने यहाँ पर लिया हुआ है और यहाँ से हम इस पूरे वीडियो को और पूरी सीरीज़ को लगभग लगभग कंप्लीट करेंगे। और अब सारी चीज़ें कंटिन्यू रहेगी तो कंटिन्यू मेरे साथ बने रहे दोस्तों। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और बताइए अगर कोई डाउट हो किसी प्रकार का तो हम उसको भी आराम से सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर हमने लिया है 4.2 क्वेश्चन नंबर 11 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। देखिए यहाँ पर हमारे पास एक डिटर्मिनेंट दिया हुआ है, सारणिक दिया हुआ है। ये आर वन, आर टू और ये आर थ्री, मतलब ये हमारी first row, second row, third row और ये हमारा फर्स्ट कॉलम, सेकंड कॉलम और ये थर्ड कॉलम। हमको इसको सॉल्व करना है, हमको A plus B plus C पूरे का क्यूब लेकर आना है। तो देखिए अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम आर वन चेंज कर देंगे। सीधी सीधी बात है, हमको संक्रियाओं का यूज़ करना है, संक्रियाओं के साथ क्वेश्चन को सॉल्व करना है। तो यहाँ पर क्या करने वाले हैं, हम आर वन चेंज कर देंगे और आर वन चेंज करने के लिए R one plus R two plus R three, चूँकि देखिए हमको ये लेकर आना है। अब यहाँ पर हमने चीज़ों को देखा, A minus B minus C, यहाँ पर टू बी और टू सी है। अगर हम क्या करते हैं, यहाँ से देखिए, अगर हम क्या करते हैं, इसमें, इसमें इसको और इसको ऐड कर देते तो ये वाला ए तो क्लियर हो जाएगा, माइनस बी है उसको हम टू बी से सॉल्व करेंगे तो वो प्लस बी हो जाएगा, इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा। यहाँ पर भी सेम यही केस बन रहा है, यहाँ पर भी यही केस बन रहा है। तो हमने पहले संक्रिया लगा दी यहाँ पर R one change to R one plus R two plus R three. अब देखिए मैं एक को सॉल्व करके बताता हूँ, फिर हम डायरेक्ट सॉल्व करेंगे। जैसे कि हमने क्या किया, आर वन चेंज करने की बात बोली है तो हम आर टू आर थ्री को जैसे कि वैसा लिख देंगे, लेकिन जब आर वन चेंज होगा तो क्या, क्या होगा, A minus B minus C, ये वाला प्लस टू बी और प्लस टू सी। तो यहाँ पर हमने सॉल्व किया क्योंकि जब हम आर वन चेंज करेंगे तो R one R two R three तीनों को ऐड कर देंगे। तो ये हमारा ए तो जैसे कि वैसा होगा, माइनस बी और टू बी को सॉल्व करेंगे तो ये हमारा प्लस बी हो जाएगा, माइनस सी और टू सी को सॉल्व करेंगे तो ये हमारा प्लस सी हो जाएगा। तो अब जब आर वन का फर्स्ट एलिमेंट जो आएगा वो हमारा आएगा A plus B plus C. हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, क्योंकि जब हम आर वन चेंज करने के लिए बोल रहे हैं तो आर टू और आर थ्री जैसा कि वैसा, तो ये हो जाएगा हमारे पास two B, B minus C minus A और यहाँ से हमारा हो गया टू बी। यहाँ से देखिए टू सी, ये हो जाएगा टू सी और ये हो जाएगा C minus A minus B. और हमने सिर्फ ये वाला एलिमेंट चेंज किया क्योंकि हमने एक संक्रिया लगाई है, एक ऑपरेशन लगाया है R one change to R one plus R two plus R three. तो वहाँ पर हमने जब आर वन आर टू और आर थ्री को ऐड किया तो A plus B plus C आया। तो यहाँ पर हम, हमारे पास क्या आ जाएगा, A plus B plus C. Condition check कीजिए, यहाँ पर भी हम वही काम करेंगे, टू ए Plus B minus C minus A और उसके साथ प्लस टू सी। तो कंडीशन देखिए टू ए और इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आएगा ए, ये प्लस का बी, और टू सी और सी को सॉल्व करेंगे तो हमारे पास प्लस का सी। सेम केस यहाँ पर आ जाएगा क्योंकि हमने आर वन चेंज करने के लिए बोला, तो यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ A plus B plus C और यहाँ पर भी मैं लिख सकता हूँ A plus B plus C. I hope दोस्तों इतना क्लियर हुआ होगा, क्योंकि हमको ये लेकर आना है। अब देखिए हमारे पास संक्रियाएं जो है, हमने इसकी पूरी प्रॉपर्टी पर बात की है, इसके जो इंट्रोडक्शन पार्ट बनाए सब पर एक एक चीज़ देखी है कि अगर एक रो एक कॉलम में से अगर कुछ चीज़ कॉमन निकल रही है तो हम उसको कॉमन निकाल सकते हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता उस डिटर्मिनेंट को। तो देखिए यहाँ पर A plus B plus C, A plus B plus C, A plus B plus C, हम क्या करेंगे A plus B plus C common निकाल लेंगे। तो हमारे पास क्या बच जाएगा यहाँ पर, हमारे पास बच जाएगा यहाँ पर वन, यहाँ पर बच जाएगा हमारे पास वन, यहाँ पर बच जाएगा हमारे पास वन, यहाँ पर बचा हमारे पास टू बी, यहाँ पर बचा हमारे पास B minus C minus A, ये हो जाएगा हमारे पास टू बी। यहाँ पर हमारे पास बचेगा टू सी, यहाँ पर हमारे पास बचेगा टू सी, यहाँ पर बचेगा C minus A minus B. अब देखिए दोस्तों ये तो क्वेश्चन था, इस देखिए ये हमारी जो आर वन है, ये आर वन है, इसमें वन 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 आ गया, ठीक है। हमको करना क्या है, रो या कॉलम के ज़्यादा से ज़्यादा एलिमेंट को जीरो बनाना है। तो हम यहाँ पर फिर से ऑपरेशन लगा देते हैं, ये वन वन है, ये भी वन है। तो देखिए ऑपरेशन कैसे लगेगा, हम सी वन चेंज कर देते हैं, सी वन चेंज करेंगे तो C one minus C two और हम सी टू चेंज कर देते हैं तो ये हो जाएगा C two minus C three, ठीक है। सी टू चेंज करेंगे तो C two minus C three. तो देखिए कंडीशन क्या बनेगी एक बार में, ये सी वन और ये सी टू और ये वाला सी थ्री, तो सी वन चेंज कर रहे हैं और C two change, C three जैसे कि वैसा हमारा यहाँ पर लिखा जाएगा। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, सी थ्री को लिख देते हैं वन, ये वाला हमारा टू बी, ये वाला हमारा सी माइनस ए और माइनस बी, ये इसको हमने जैसा कि वैसा लिख दिया यहाँ से, ठीक है। अब हम सी वन सी टू को चेंज कर रहे हैं तो वन में से वन यहाँ पर जाएगा, ये क्या बच जाएगा हमारे पास जीरो, टू बी, और देखिए यहाँ पर हम इसको सॉल्व कर लेते हैं, टू बी माइनस बोला है हमने तो minus in bracket B minus C minus A, जब ब्रैकेट ओपन होगा तो ये हो जाएगा two B minus B minus minus plus C minus minus plus A. तो देखिए टू बी और बी को सॉल्व किया तो ये आ गया हमारे पास B plus C plus A, या इसको हम A plus C plus B, A plus B plus C लिख सकते हैं। तो यहाँ पर हमने लिख दिया A plus B plus C. Same case two C में से टू सी को सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा हमारे पास जीरो, मतलब माइनस करना था। यहाँ पर देखिए हमने एक और ऑपरेशन लगाया, C two change to C two minus C three, और C two change to C two minus C three किया तो कंडीशन देखिए ये वाला सी टू और सी थ्री, वन में से वन को सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा हमारे पास zero, B minus C minus A, यहाँ पर भी मैं इसको हटा देता हूँ, देखिए B minus C minus A minus two B, तो इससे इसको सॉल्व करेंगे तो टू बी और बी को सॉल्व किया तो माइनस बी माइनस सी और माइनस ए, तो यहाँ पर क्या लिख सकते हैं हम माइनस ए माइनस बी और माइनस सी, क्योंकि हमको सी थ्री को तो चेंज करना नहीं था क्योंकि हमने यहाँ पर ऑपरेशन लगाया नहीं था। लास्ट टू सी और इसको सॉल्व करना है तो देखिए two C minus in bracket C minus A minus B, तो क्या बन जाएगा two C minus C minus minus plus A minus minus plus B. अब इन दोनों को सॉल्व करेंगे तो हो जाएगा C plus A plus B. तो देखिए C plus A plus B को हम लिख सकते हैं A plus B plus C, तो यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास A plus B plus C.
दोस्तों इतना क्लियर होगा। यहाँ पर हमने एक ऑपरेशन लगाया था, ये वाला operation R one change to R one plus R two plus R three, और हम यहाँ पर आगे बढ़े थे। अब मैं क्या कर रहा हूँ, इसको हटा रहा हूँ क्योंकि हमारा क्वेश्चन लास्ट बचा हुआ है, यहाँ से हमारा क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। अब इसको एक एक करके लिखते जाइए। देखिए अब यहाँ पर हमारे पास आर वन जो बचा zero zero one, A plus B plus C minus A minus B minus C zero A plus B plus C, और यहाँ पर two B C minus A minus B. हमको क्या करना है, ये लेकर आना है, तो हम क्या करने वाले हैं, इसका प्रसार कर देंगे। हम आर वन के अलोंग इसका प्रसार कर देंगे, हम सी वन के अलोंग इसका प्रसार कर सकते हैं, हम सी टू के अलोंग इसका प्रसार कर सकते हैं, हम सी थ्री के अलोंग इसका प्रसार कर सकते हैं। लेकिन देखिए यहाँ पर जो एलिमेंट है वो जीरो जीरो और वन, तो हम क्या करने वाले, आर वन के सापेक्ष प्रसार करने पर, आर वन के सापेक्ष प्रसार करने पर, तो देखिए जब आर वन के सापेक्ष प्रसार करेंगे तो ये प्लस माइनस प्लस, पहला एलिमेंट लेंगे, ये कॉलम और ये रो जाएगी, इनका मल्टीप्लाई करेंगे, लास्ट में जीरो से मल्टीप्लाई होगा, सब जीरो हो जाएगा। यहाँ पर भी वैसे ही होगा, तो हम क्या करते हैं डायरेक्टली एक बार इंट्रोडक्शन पार्ट जरूर चेक कीजिए, प्रसार कैसे करना है हमने इस पर बहुत अच्छे से बात की है, क्योंकि 4.2 क्वेश्चन नंबर 11 है, हम बीच में है, तो भी देखिए हम प्रसार कैसे करना है। यहाँ से प्लस वन, देखिए ये वाला कॉलम और ये रो हट जाएगी, A plus B plus C का मल्टीप्लाई इसमें हो जाएगा, तो ये हो जाएगा हमारे पास A plus B plus C into A plus B plus C minus minus A minus B minus C का मल्टीप्लाई जीरो में हो जाएगा, तो ये मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ जीरो, ठीक है। अब देखिए दोस्तों हमने क्या किया था, A plus B plus C यहाँ पर उभयनिष्ठ निकाला था, तो वो वाला A plus B plus C हमारे पास यहाँ पर कंटिन्यू चलते रहेगा। हमने बोला था कि हम किसी से भी उभयनिष्ठ कॉमन ले सकते हैं, तो यहाँ पर हमने A plus B plus C common निकाला था, तो ये हमारा A plus B plus C, तो ये हमारे पास बाहर से क्या रहेगा, A plus B plus C. अब हम क्या करने वाले, A plus B plus C, A plus B plus C, इनका मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये हो जाएगा हमारे पास A plus B plus C पूरे का होल स्क्वायर, ये वाला हमारे पास A plus B plus C और ये माइनस जीरो तो उसको हम हटा देंगे, A plus B plus C, A plus B plus C पूरे के होल स्क्वायर को जब हम सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा हमारे पास A plus B plus C पूरे का क्यूब। देखिए दोस्तों A plus B plus C पूरे का स्क्वायर था और उसमें A plus B plus C का मल्टीप्लाई किया तो पूरा क्यूब आ गया। यहाँ पर देखिए हमारे पास जो क्वेश्चन था 4.2 का क्वेश्चन नंबर 11, यहाँ पर जो क्वेश्चन था उसमें हमने पहली संक्रिया लगाई R one change to R one plus R two plus R three, then उसके बाद उसमें से हमने A plus B plus C common निकाला, फिर हमने यहाँ पर सी वन और सी टू को चेंज करने के बाद उसका प्रसार कर दिया, तो हमारे पास जो सॉल्यूशन था, हमको जो लाना था A plus B plus C पूरे का क्यूब, वो हम लेकर आ गए। दोस्तों ये क्वेश्चन नंबर 11 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट था, इसके बाद हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर सेकंड, और एक एक करके पूरे पूरे क्वेश्चन को कंप्लीट करेंगे। Thank you friends.